Hello friends, welcome back to my channel. जिस वीडियो का आप लोग का बहुत देर से इंतज़ार था, मैं वो वीडियो लेकर के आ चुका हूँ। यह है अंग्रेजी का प्रश्न जो कि कक्षा आठ के लिए है और ये फाइनल सेट है। यहीं से सारा क्वेश्चन रहने वाला है और यही प्रश्न आप लोग के परीक्षा में आने वाले। तो चलिए स्टार्ट करेंगे हम लोग वीडियो और देखना शुरू करेंगे कौन कौन से प्रश्न इसमें है और कौन कौन से प्रश्न पिछले वीडियो में नहीं थे, वो सारा क्वेश्चन इसमें आ चुका है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे हम लोग यह वीडियो और देखना शुरू करेंगे हम लोग प्रश्न के उत्तर। हम लोग के पास यहाँ सबसे पहला क्वेश्चन है write antonym of following words. Antonym means होता है उल्टा शब्द लिखना है। प्रेजेंट का होता है, सॉरी एब्सेंट का होता है प्रेजेंट, वैली मतलब घाटी, घाटी का उल्टा हो जाएगा माउंटेन, करेक्ट का हो जाएगा इनकरेक्ट, लिटरेट का हो जाएगा इलिटरेट। यहाँ पे आप लोग का हो गया इसका एंटोनिम वर्ड। अगला यहाँ पे हम लोग देखेंगे match the words in column A with their meanings in column B. तो फर्निश यानी फर्निश का यहाँ पे सेम मीनिंग होता है आउटफिट के लिए, तो यानी वन का हो जाएगा आपका डी। ऑर्गेनाइजेशन में, ऑर्गेनाइजेशन में आपका हो जाएगा, यहाँ आई छूटा हुआ है, यहाँ पे इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। थर्ड है वर्शिप, वर्शिप का आपका सेम मीनिंग होता है प्रे। सिंबल, सिंबल का हो जाएगा एम्बलेम, यानी कि option number C. Next question हम लोग देखेंगे तो मैं अष्टम वर्ग में पढ़ता हूँ, तो इसका ट्रांसलेट करना है। तो I am a student of class eight. आप यहाँ पे एट मैथमेटिक्स में भी लिख सकते हैं या फिर ई आई जी एस टी भी लिख सकते हैं, ठीक है। राम और श्याम पढ़ते हैं तो राम एंड श्याम रीड, क्योंकि यहाँ दो नाम है राम एंड श्याम, इसलिए यहाँ पे वर्ब वन का प्रयोग होगा। अगला है सूरज पूरब में उगता है तो sun rises in the east. यहाँ पे अगला हम लोग देखेंगे हम लोग प्रतिदिन विद्यालय जाते हैं तो we go to school every day. ये हो गया। अगला सवाल है answer the following question in thirty words और write the boundary of Sikkim. तो चलिए सिक्किम का बाउंड्री मतलब चौहद्दी हम लोग को लिखना है। तो यहाँ वेस्ट में होगा नेपाल एंड भूटान, ईस्ट में होगा तिब्बत एंड चाइना, नॉर्थ में होगा भूटान, भूटान और साउथ में होगा दार्जिलिंग, और वेस्ट बंगाल भी आप लोग वहाँ पे चाहें तो जोड़ सकते हैं। अगला है what do you mean by shadow. तो इसका हो जाएगा a dark shape on a surface that is caused by something being between the light and the surface is called shadow. अगला सवाल हम लोग देखेंगे कि make a list of things that can be recycled. तो सबसे पहला हम लोगों ने लिया वो है ग्लास, सेकंड हो गया आयरन, थ्री हो गया गोल्ड, फोर हो गया प्लास्टिक, फाइव हो गया सिल्वर, सिक्स हो गया एल्यूमिनियम। इन सबको क्या कर सकते हैं हम लोग गला करके फिर से नया चीज़ बनाया जा सकता है। अगला यहाँ पे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन है what do you mean by harvesting rain. तो the harvesting of rain when we collect the water of rain for future purpose is called harvesting of rain. यानी सीधा शब्दों में हम लोग अगर लिखना चाहें तो harvesting rain is The purpose which we collect the water is called harvesting of rain. अगले यहाँ पे है who is outsider in the poem Outsider. तो यहाँ हो जाएगा the speaker considers himself as an outsider because nobody can understand what he is saying. यहाँ पे आपका जो ये क्वेश्चन है ये पिछले वीडियोस में नहीं था, ये क्वेश्चन है आपका the speaker considers who is outsider in the poem of Outsider. आपने अगर आउटसाइडर कविता पढ़ा होगा तो उसमें कवि खुद को ही आउटसाइडर मानता है। अगला सवाल यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो answer any one of the following question, write the summary of poem My Shadow in your own words, या what did Kalpana do for Indian girls education and being an American citizen. अगला सवाल इसका हम लोग आंसर क्या करें यहाँ पे देख सकते हैं, Kalpana Chawla was the citizen of America but she was born in India, so her heart belongs to India. She saw that Indian many girls are not going to school for study because of economical problem, so she provided a fund for their study. उसके बाद यहाँ पे आप लोग का यही था, पांच क्वेश्चंस होते हैं भाषा वाले में और 50 नंबर के लिए प्रश्न पूछे जाते हैं। आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा इसको जरूर हमारे कमेंट बॉक्स में बता देंगे और साथ ही आपको अगले आने वाले वीडियो का भी नोटिफिकेशन मिलता रहे तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.